Hello friends, welcome back to Amisha cake and cooking. So friends, आज मैं आपके साथ तीन तरह के Instant Mojito की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ पुदीने के पत्तों को अच्छे से साफ करके धो लिया है और इस तरह से सुखा लिया है। यहाँ पे मैंने दो नींबू लिए हैं। एक नींबू को हम आधा काटेंगे और आधे के भी हम चार से पाँच पीस कर लेंगे। इस तरह से हमें छोटे छोटे टुकड़ों में इसे काट लेना है। यहाँ पे मैंने बारह से पंद्रह पत्ते लिए हैं और दो नींबू के वेजेस लिए हैं। इसे हल्का सा हम कूट लेंगे और एक ग्लास में डाल देंगे। यहाँ पे हम सबसे पहले Orange mojito बनाएंगे। आपके पास अगर मडलर है तो मडलर से आप इस तरह से हल्का सा हमें कूटना है इसे, इसकी चटनी नहीं बनानी है। अब हम Instant Mojito बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने रियल का ऑरेंज जूस का इस्तेमाल किया है। आप यहाँ पे ऑरेंज के जूस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पे आधा पैकेट ऑरेंज जूस डाल देंगे। इस पैकेट में से हम दो ग्लास Mojito बना सकते हैं। आधी चम्मच हम पिसी हुई चीनी डालेंगे और क्वार्टर चम्मच हम नमक डाल देंगे। आप नमक स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं। कुछ बर्फ़ के टुकड़े ऐड करेंगे। यहाँ पर आप बर्फ़ को क्रश कर कर भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें सोडा को ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने सोडा प्लेन लिया है। सोडा को हमें इस तरह से नीचे से डालना है, ऊपर से नहीं डालना। हमारा Orange Mojito रेडी है। अब हमें एक चम्मच से सब कुछ अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। हमारा Orange Mojito रेडी है। अब हम गुआवा का Mojito बनाएंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने एक प्लेट में कुछ नमक और मिर्च मिक्स कर कर इस तरह से रेडी कर लिया है। अब हम ग्लास की रिम पर इस तरह से नींबू को थोड़ा स्क्वीज करेंगे और अच्छे से ग्लास के रिम पर लगा लेंगे। अब ग्लास को हम उल्टा करके इस तरह से जो नमक और मिर्ची वाला हमने प्लेट में मिक्सचर रेडी किया है उसमें इस तरह से घुमा लेंगे।
ताकि ग्लास के रिम पर अच्छे से नमक मिर्ची की कोटिंग हो जाए। अब हम ग्लास में बारह से पंद्रह पत्ते पुदीने के डालेंगे। आधी चम्मच हम पीसी हुई चीनी डालेंगे, क्वार्टर चम्मच हम नमक डाल देंगे और कुछ नींबू के टुकड़े डालेंगे और मडलर से हम इसे मडल कर लेंगे। अगर आपके पास मडलर नहीं है तो मैंने जो पहले तरीका बताया उस तरीके से भी आप इसे मडल करके ग्लास में डाल सकते हैं। इस तरह से हल्का सा हमें मडल करना है। इससे नींबू का और पुदीने का अच्छा सा फ्रेग्रेंस हमारे Mojito में आ जाएगा। यहाँ पर भी हम Instant Mojito बना रहे हैं, तो यहाँ पे मैंने रियल का गुआवा का जूस लिया है। आप घर पर भी जूस बना सकते हैं। कुछ बर्फ़ के टुकड़े ऐड करेंगे और गुआवा वाला जूस हम ऐड कर देंगे। सोडा को ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा Guava Mojito रेडी है। Instant Mojito फटाफट से बन जाता है। अब हम Classic mojito बनाएंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने एक ग्लास में कुछ पुदीने के पत्ते लेंगे, नींबू के टुकड़े डालेंगे और मडलर से हम इसे मडल कर लेंगे और आधे नींबू का रस ऐड करेंगे और क्वार्टर चम्मच हम नमक डाल देंगे और कुछ बर्फ़ के टुकड़े ऐड करेंगे और पूरा ग्लास हम सोडा से भर लेंगे। अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और एक नींबू की स्लाइस से इसे डेकोरेट करेंगे। हमारा क्लासिक virgin Mojito रेडी है। इस तरह से आप समर में कहीं से भी बाहर से आते हैं तो इस तरह से Instant Mojito बना सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें और ऐसी ही रेसिपीज़ के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। Thank you for watching. Bye bye.